के अंदर आपको रून प्रसेस हो जाएगा तो रूना एलजबिटी में सेल्टी स्क्राइब चाहिए आपको यह आधर में बैंक स्टीट्मेंट लेटेस चार महीने की चाहिए कि वाइसी में अधार कार्ट चाहिए ठीक है इसके बाद आपको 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 नाम बगेरा भी डालना पड़के आगे बढ़ना है यह आपका OTP बगेरा का जो वेरिफिकेशन प्रोसेस हो कम्प्लीट करके आगे आएगा तो यहां पर आपको सबसे पहले इमेल आडी देनी है तो इमेल आडी देने के बाद अगर आपको चेंज करना चाहते हो तो कर सकते है वड़ना आगे बढ़ना है इसके बाद यहां पर आपको दिखाए वाट्स और इंटरस्ट तो आपको किस चीज में हो मतलब आपको लून लेना है पचासदार रुपय त चैनल और इस वीडियो में आज आप देखने वाले हो एक ऐसे इंस्टेंट परसनल लून एप के बारे में जहां से आपको इंस्टेंट लून मिल जाएगा और वो भी बड़ी ही असानी से इस चीज को समझने के लिए आपको पूरी वीडियो को अंतक देखना पड़ेगा अब आपको समझ में आएगा कि आज हम किस अप्लिकेशन के बारे हम बात करने वाले हैं और पहले बता दू कि ये अप्लिकेशन एकदम नई तो नहीं कह सकते लेकिन हाँ अभी तक मैंने अपने चांग पर इस लून एप के बारे में अभी जिक्र नहीं किया है तो मैं सोच में आएगा कि ऐसे कौन से important documents जो सच में चाहिए सच में का मतलब यह है कि वहाँ पे जो real authentic जाहिए यह नहीं कि मैं बोल दुनिया भर की सारी documents को इकठा कर लो और तब कहीं जाके loan apply करोगे तो उसमें आपका काफी time भी जाया जाएगा और कहीं ना कहीं आप अपने आप में लोन मिलेगा या और भी तीसरे document की जरूत पड़ेगी जैसे तमाम बातों को इस वीडियो में clear करेंगे चान सब्सक्राइब नहीं है तो do subscribe वीडियो को like नहीं है do like share and comment box में लिखके बताना है नाम और इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और proper steps जान लेना प्यूरी वीडिय पर click करना है करते सिधा पहुंचोगे loanpower.in के official website पर क्योंकि proper finance platform में तो आपको बता है कि यहां पर दुनिया भर की जितने भी loan application हो या banks लोन लेने लिए जो भी अलग-अलग banks के उपर जो उनके loan products के उपर content हो सभी आपको जानकारी मिलती है तो यहां पर आजाने के बाद से पहला सवाल यह आता है आपके दिमाग में कि हम लोग कैसे apply करने वाले हैं या कैसे लेने वाले हैं इस loan को तो पहले बतायता हूं कि उस loan app का नाम क्या है तो पहले तो इक चिस देखो कि app loan पर आपको जाना होगा क्योंकि category को filterize करोगे तो जितने जादा loan application से loan लेंगे उ कैसे लिया जा सकता है कैसे online आविदन किया जा सकता है जैसे तमाम बात और तमाम content articles इस पूरे के पूरे आर्टिकल में देखने को मिलेगा जो कि आपको पढ़ना चाहिए देखो वीडियो में हम इस बाद पर फोकस रखी रहे हैं कि हमें loan क्यों आविदन करना है क्या से सांगते हैं लेकिन उस loan से होने वाले benefits या pros cons ये कितने ज्यादा better या matter करते हैं इस चीज़ को समझने के लिए वो आपको article को पढ़के ही पता चलेगा दूसरी बात कि यहां जो loan मिलेगा वह 100% paperless process है जाहिर सी बात है अगर है mobile loan application ले रहे हैं तो पूरा जो process है वो घर बिना मतलब बहुत कम ब्यार्ज दर पर मैं ऐसा तो नहीं कहुंगा कि बिना ब्यार्ज ही नहीं लग रहा नहीं ऐसा नहीं है बहुत कम ब्यार्ज दर पर आपको loan मिलेगा जो कि काफी better है फटा फट से loan मिल जागा flexible payment option यानि loan चुकाने कि काफी flexible options यानि की बहतर तरीके मिल आपको अब कैसे आविदिन करना है वो तो हम बताएंगे लेकिन समझो कि कौन वो आविदिन कर सकता है जिसकी एज 21 साल से ज्यादा है वो आविदिन कर सकता है भारत का नागरिक होना चाहिए एक stable source of income यारी हर महीनी के salary उसकी fix होने चाहिए आनी fix होनी चाहिए वो कितनी आ इसी visit का link पर आपको click करना है और click करते है आप सीधा पहुंच होगी कहा अपने phone की Google Play Store पर वहाँ पर मिलेगा आपको landed personal loan app फिलाल अभी तक में जहां तक मैं इस वीडियो को create कर रहा हूं तो अभी 10 लाग से लोगों ने यानी 1 million प्लस लोगों ने इसको install कर लिया है डाउन बगेरा है loan disbust करने का जीतरा भी process से मुझे लगता है ये भी खतम हो जाएगा तो quick turn around time 500-5 minutes है वो सकता है कि ये time taken जादा भी हो जाए पर कोई matter नहीं करता आपको loan मिल रहा है ये आपने आप में बहुत बड़ी बात है loan चुकाने का समय दो महीने से लेकर 6 महीने के बीच म आपके एक अच्छी source of income होनी चाहिए और महीने की salary कम से कम 15,000 रुपे होनी चाहिए ये वो salary है जो आपके हाथ में आनी चाहिए इसमें cutting, cutting वाली कोई बात नहीं है अधार cut, pen card verification ज़रू होते है bank account where income gets deposited monthly वो आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा और यही सब चीज़े बता अगर आप जो है EMI नहीं पे कर पाए टाइम पर तो में भी बाउंस हो सकता है यह जो भी चीज़े है और minimum APR 26% है जो कि आप आपने देखा कि interest rate जैसे यहाँ पर तो APR 26-60% तक जाएगा यह और यहीं सब चीज़े हैं हाला कि चीज़े ठीक ठाक ही जहां तो मुझे लगता मतलब अभी तक इंस्ट्राल कर चुके तो फाइनली इसको करते हैं जैसी आप लोग landed application को open करोगे कुछ इस तकिए का interface आएगा यह उपन होने के साथ में यह कि में जिखा रहा हूं तो आपको sign up भी करना पड़ेगा इसके क्लिक करना है इसके बात दिखेंगे कि आपके पास जो है लिखा है कि जो documents बताया जा रहे हैं इनको अपनी सब्रेटी रहे हैं क्योंकि 10 मिनिट के अंदर आपको रून प्रसेस हो जाएगा तो रून एलिजबिटी में सेल्टी सिप अगे इसके बाद अगल नहीं है इसके बाद आपको चेंज करना चाहते हो तो बहना आगे बढ़ना है इसके बाद यहां पे आपको दिखाया है तो आपको चीज में हो, मतलब आपको लोन लेना है, 50,000 रुपय तक का, तो इस पर आपको टिक करना होगा, जैसे टिक करेंगे, continue के बटन पर आपको टैप करना है, अब यहाँ बोला है profile picture आपको ready करने के लिए, आपको profile picture हमी लेनी पड़ेगी, जिसके लिए कोई चेश्मा ना लगा है, क्या टोपी ना लगा है, mask ना लगा है, face mask नहीं हो चीज है, और photo ब्लड़नी हो चीज है, कुछ चीज में add कर देता हूँ, light अच्छी होनी चीज है, और background में कुछ नहीं होना चीज है, ठीक है, और continue पर click कर देना है, इसके बाद आपकी selfie लेने के बाद, capture complete कर प्रोफेशनल फोटो, जैसे कि आपके पास से फोटोग्राफ अगरा होती है, और capture करने है फोटो को, फिर कुछ basic details, employment details, जैसे कि company का नाम, employment sector में कौन सी companies में हो, designation किस post करो, कब से आपने कहां पर काम शुरू किया है, मंधली salary क्या है, salary date क्या है, अब आती हो बतानी है, और vote प्रोफेशनल करने के लिए जाहिर है, आपको अपने loan offers चूज करने के लिए जाहिर है, और अपको अपने loan offers चूज करने पड़ेंगे, फिर अधार के YC verification, bank card verification, bank statement पड़ेंगे, जैसे bank account में आपको पैसा चाहिए, तो चूजन करके, last में loan agreement संक्शन करने के, loan agreement को sign in कर देन और finally आपका process हो जाएगा, तो यह तो एक उधारन स्वरूप था, और एक तरीके से था कि आपको मैं पहले बहुता हूँ, एक अलग loan application के बारे में, तो कि कबसे मैं repeatative एक ही loan application के बारे मतार था, तो आप लोग भी कह रहे थे, एकदम अलग loan application के बारे मताओ, तो मुझे प्रशानी हुई हो, उसके लिए मैं माफिक चाता हूँ, मिलेंगे नेक्स वीडियो में, बाई!